हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टू माई चैनल क्यातिस हपी कुकिंग आज हम बनाएंगे बहुत हल्दी हाई प्रोटीन और बहुत टेस्टी चटा के दार मसूर पुलाओ तो चल रेसिपी स्टार्ट करते हैं मसूर पुलाओं हम बनाएंगे प्रेसर कुकर में इसके लिए मैंने कुकर ले लिया है उसमें डाल दिया है एक टेबल स्पून गी एक टेबल स्पून तेल अब मैं डाल रहें यह तेश पत्ता यह दाल चीनी यह सुखी मिर्ची दो तीन लॉंग हम डालेंगे यह चक्रफूल और एक हरी इलाइची और अब हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अब यह मैंने डाल दिया वन टीस्पून जीरा अब डाल रहे हैं मैं वन टेबल स्पून कटा हुआ लसन यह एक हरी मिर्ची डाल रहे हूं और डाल रहे हैं वन टेबल स्पून अध्रक का पेस्ट सर्प अब मैं वेजिटेबल्स डालूंगे यह डाला मैंने एक मिडियम साइज का कटा हुआ प्याज यह एक आलू यह फ्रेंच बीन्स और अब डाल रहे हूं मैं यह एक कैपसी कम और यह सारे चीजों को भी मिक्स कर लेती हूं और यह में डाल रहे हूं स्वाद अनुसर नमक यह है आधा कप मसूर यह मसूर को मैंने दो गंटों के लिए पानी में भीगो के रखाता है अब पानी निकाल दिया है यह सबजी अब 50-60% कूक हो गई है अब मैं इसमें डालूंगी यह मसूर और मसूर डालके भी मिक्स कर लूंगी अब मैं एड़ कर रहे हैं वन टेबल स्पून बिर्यानी मसाला और यह हाफ टेबल स्पून रेड मिर्ची पावडर और इसे में अच्छी तरह सब मिक्स कर लूंगी यह है वन कप बासमती रैस इसे भी मैं पानी में आदे पौने गंड़ के लिए बिगो के रखा ताब पानी निकाल दिया है और इसे भी मैं प्रेसर गुकर में डालूंगी रहा के मैंने मिक्स कर लिया आप में डाल रहा हूँ पानी हमको चावल खुले खुले चाहिए न तो उसके लिए हमारा जो राइस और वेज़िटेबल स्काल जितना लेवल है उतना ही लेवल का हमको पानि डालना है जैसे कहाँ अब देख सकते हूं मैंने राइस और पानि का लेवल सेम रखा है अब मैं इसे प्रेसर कुकर में दो विसल हाई फ्लेम पे लगाएं उसके बाद में गयस इंडियली बंद कर दूगी अधर ही कि कि डो विसल के बाद में गैस बन्द कर दिया उसके बाद उसकी जो एईर है वह अपने अपरिली पुलाव बहुत ही तरह से खुला खुला बना है और अब मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूं तो ये लीजिए गर्मा गर्म मसूर पुलाव मैंने सव कर लिया है आप राइते के साथ भी सव कर सकते हैं बहुत इजी है बनाने में बहुत फटा फट बन जाएगा हाई प्रोटीन है हल्दी है और एक्जेट प्रपोर्शन फॉलो कीजिए बहुत अच्छा बनेगा अगर आ प्रोटीन